आज राष्टिये एकता दिवस पर मैं सरदार साथ द्वारा हमें सोंपे दाइत्व को फिर दोहराना चाहता हूँ उन्होंने हमें ये जिम्मेदारी भी दी थी कि हम देश की एकता को मजबूत करें एक राष्ट के तौर पर देश को मजबूत करें ये एकता तब मजबूत होगी जब हर नागरिए एक जैसे करतव्यबोत से ये जिम्मेदारी संभा लेगा आदेश इसी करतव्यबोत से सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास इस मंत्र को लेकर विकास के मार्ग पर आगे बढ़ रहा है आदेश में हर कौने में हर गाओं में हर वर्ग के लिए और हर व्यत्ती के लिए मिना भेदभाव के एक जैसी नीतियां पहुँच रही है आज अगर गुजरात के सूरत में सामान्य मानवी को मुप्त वैक्सिन लग रही हैं तो अरुणाचल के सियांग में भी उतनी ही आसानी से मुप्त वैक्सिन उपलब्द है आज अगर एम्स गुरकपूर में है तो बिलाजबूर दरपंगा और गोहाटी और राजकोट समेथ देश के दूसरे शहरों में भी है आज एक और तमिल नाडू में डिफेंस कोरिडोर बन रहा है तो उत्तर प्रदेश में भी डिफेंस कोरिडोर का काम तेजी से आगे बढ़ रहा है आज नौर्थिष की किसी रसोई में खाना बन रहा हो या तमिल नाड़ू की किसी सम्यल अरई में खाना बन रहा हो भाषा बले अलग हो भोजन बले अलग हो लेकिन माताओ बैनों को दूए सी मुक्ति दलाने वाला उझवला सिलेंडर हर जगे है हमारी जो भी नीतियां है सबकी नियत एक ही है आखरी पाइदान पर खड़े व्यक्ति तक पहुंच रहा उसे विकास की मुख्य धारा से जोड़ दा